वास्तविक जीवन से संबन्धित सवाल रियल लाइफ प्रॉब्लम्स आज हम देखेंगे कि रोज मर्रा की गतिविधियों में गणित का किस प्रकार प्रयोग किया जाता है बच्चों आप इस होनहार लड़के विमल को पहचानते हो ना और यह है उसका परिवार जैसा कि आप सब जानते हो कि घर का खर्चा चलाने के लिए विमल सब्जी बेचता है विमल के चाचा ने उसे सब्जियों की रेडी लगाने के लिए बैंक से उधार लेने की सला दी विमल ने सबजियों की रेड़ी लगाने के लिए बैंक से 500 रुपए उधार लिये थे जिसके लिए वह बैंक को हर महीने 51 रुपए का भुप्तान करता है विमल ने अपने पिता को बताया कि 10 महीनों में ये बैंक का सारा उधार चुका देगा बच्चों क्या आप बता सकते हो कि 10 महीनों में विमल बैंक को कुल कितने पैसे वापस करेगा आप विडियो रोग कर इसकी गणना कर सकते हैं हम इसकी गणना इस प्रकार कर सकते हैं 51 गुणा 10 हुए 510 विमल दस महीने में बैंक को 510 रुपए वापस करेगा बैंक से पैसा उधार लेते वक्त पडोस की घंशाम ने विमल के पिताजी को पुषकर साहुकार से उधार लेने की सला दी थी उन्होंने कहा कि अगर ये पुषकर से 500 रुपए उधार लेगा तो दस महीनों बाद उसे सिर्फ 550 रुपए देने पड़ेंगे बच्चों अब आप ही बताओ कि विमल के लिए बैंक से उधार लेना या साहुकार से उधार लेना कौन सा अच्छा सुझाओ था आप वीडियो को रोक कर इस प्रश्न का उत्तर सोच सकते हो दस महीने बाद विमल बैंक को 510 रुपए देगा दस महीने बाद विमल साहुकार को 550 रुपए देगा विमल को बैंक को कम पैसे देने पड़ेंगे क्या आपने भी यही सोचा था विमल गनित में अच्छा है इसलिए उसने बैंक से ही उधार लिया जैसा कि आप जानते हैं कि विमल को पढ़ाई बहुत पसंद है वह अपनी बेहन को रोज स्कूल जाने के लिए प्रोजसाहित करता है और खुद भी रोज नाइट स्कूल जाकर पढ़ाई करता है और फिर अपनी एक दुकान खोलना चाहता है या किसी ओफिस में काम करना चाहता है बच्चों आज हमने देखा कि रोज मर्रा की गतिविद्यों में गनित का किस प्रकार प्रयोग किया जाता है